नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो हर इंडियन इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो में होना चाहिए, IRCTC. तो चलिए शुरू करते हैं। IRCTC यानी Indian Railway Catering and Tourism Corporation, Indian Railways की एक सब्सिडरी है। यह company catering, tourism, online ticketing और बॉटल्ड वाटर जैसे सेगमेंट्स में काम करती है। आज के वीडियो में हम IRCTC स्टॉक की करंट सिचुएशन, फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स और इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी के बारे में डिस्कस करेंगे। पहले थोड़ा ओवरव्यू ले लेते हैं IRCTC के बिजनेस का। IRCTC की ऑनलाइन टिकटिंग सर्विस ने इंडियन रेलवेज की टिकट बुकिंग को बहुत ही आसान बना दिया है। आप में से कितने लोग IRCTC के थ्रू टिकट बुक करते हैं? कमेंट करके जरूर बताएं। IRCTC का रेवेन्यू मेनली चार सेगमेंट्स से आता है। इंटरनेट टिकटिंग, ये सेगमेंट सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल है और लॉकडाउन के बाद इसमें सिग्निफिकेंट ग्रोथ देखी गई है। केटरिंग सर्विसेज, रेलवेज में फूड डिलीवरी और catering services. Tourism, domestic और international tour packages. Packaged drinking water, Rail Neer ये सेगमेंट भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। डॉट अब बात करते हैं IRCTC के स्टॉक परफॉर्मेंस की। पिछले कुछ सालों में IRCTC का स्टॉक एक मल्टीबैगर बना है। आईपीओ के बाद से IRCTC ने अपने इन्वेस्टर्स को शानदार रिटर्न्स दिए हैं। लेकिन क्या अभी भी इसमें इन्वेस्टमेंट करना सही रहेगा? IRCTC का करंट मार्केट सिनारियो थोड़ा वॉलेटाइल है। Government policies, railway fare hikes और कंपटीशन को देखते हुए थोड़ा कॉशन रखना जरूरी है। लेकिन IRCTC की मोनोपोली और बिजनेस मॉडल को देखते हुए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए ये एक अच्छा स्टॉक हो सकता है। फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स की बात करें तो IRCTC अपनी सर्विसेज को और डाइवर्सिफाई कर रहा है। टूरिज्म सेगमेंट में एक्सपेंशन, न्यू पार्टनरशिप्स और डिजिटल इनिशिएटिव्स IRCTC के ग्रोथ को फ्यूल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप IRCTC में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कुछ पॉइंट्स ध्यान में रखें। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, ये स्टॉक लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न दे सकता है। Monitor government policies, government policies का IRCTC के बिजनेस पे डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है। डाइवर्सिफाई योर पोर्टफोलियो, सिर्फ एक स्टॉक पे डिपेंड ना हो, अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करें। डॉट तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो IRCTC स्टॉक के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नीचे कमेंट्स में बताएं कि आपका अगला फेवरेट स्टॉक कौन सा है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं। धन्यवाद और हैप्पी इन्वेस्टिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and invest wisely.